हेलो नमस्कार दोस्तों, welcome back my YouTube channel law with Ronit. दोस्तों आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। साथियों एक नए अपडेट के साथ आ रहे हैं जो कि BIHAR JUDICIARY एग्जामिनेशन से रिलेटेड है। साथियों इसमें हम बात करेंगे माइनर एक्ट के बारे में और ख़ास करके उन सभी माइनर एक्ट के बारे में बात करेंगे जो कि आपके BIHAR JUDICIARY के एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं। साथियों इसी माइनर एक्ट का जो Hindu Marriage Act मैं आज आप लोगों के लिए एमसीक्यू सेशन लेकर के आया हूं, इसी का वन लाइनर मैंने सॉल्व कराया है। अगर आपने वन लाइनर नहीं देखा है तो साथियों आप पहले वन लाइनर देख लें। वन लाइनर देखने के बाद जब आप इस एमसीक्यू को सॉल्व करेंगे तो आपको सॉल्व करने में और भी मजा आएगा। साथियों ये बुक है, इसी बुक से मैंने वन लाइनर भी सॉल्व कराया है और इसी बुक का मैं एमसीक्यू भी सॉल्व कराने के लिए आपके पास आया हूं। देखिए ये वन लाइनर बुक है और साथियों इस साथ साथ एमसीक्यू बुक भी है। और ये किस पब्लिकेशन का है तो साथियों आप देख सकते हैं लॉ सक्सेस और विधि भारती पब्लिकेशन के कोलाबोरेशन से ये बुक पब्लिश्ड होता है और यही पब्लिकेशन है और इसी पब्लिकेशन के बुक से मैं आपको सारी चीज़ें करा रहा हूँ। इसी का जो है, इसी के बुक का मैं पीडीएफ भी आपके पास लेकर के अभी हाल ही में दिखा रहा हूँ। साथियों अगर आपको लगता है कि ये बुक आपके पास होना चाहिए तो आप विधि भारती पब्लिकेशन से ये बुक परचेस कर सकते हैं। आप इस बुक को ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं, फ्लिपकार्ट पे, अमेजन पे, और साथ-साथ आपको कहीं नहीं मिल रहा है तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप में एक डिज़ायर शो कर दीजिए कि हमें ये बुक चाहिए, वहाँ से भी आपको ये बुक सेंड करा दिया जाएगा। साथियों ये 480 पेजेस का बुक है जिसमें पूरा वन लाइनर दिया है और साथ-साथ वन लाइनर के साथ-साथ इसमें पूरा एमसीक्यू भी दिया हुआ है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे अपने क्वेश्चन नंबर 54 के बारे में, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 54 से ही हमको यहाँ पे वन लाइनर और एमसीक्यू देखना है। इसके पहले का मैंने एमसीक्यू आपको सॉल्व करा दिया है। तो साथियों यहाँ पे जो 54 नंबर का आप क्वेश्चन देख रहे हैं, यहाँ क्वेश्चन आप इंग-, हिंदी में देख रहे हैं और यहाँ पे क्वेश्चन आप इंग्लिश में देख रहे हैं। दोनों क्वेश्चन एक ही जैसे है, एक ही क्वेश्चन है। आप दोनों लैंग्वेजेस में मैंने आपके लिए यहाँ पे क्वेश्चन लेकर के मैं आया हूँ। तो साथियों यहाँ पे आप देख सकते हैं जो भी मैं लेकर के आया हूँ इसको कह रहा है कि निम्नलिखित किस वाद में विनिश्चय में केंद्र और राज्य सरकार को विवाह के रजिस्ट्रीकरण हेतु आवश्यक कदम उठाने का निर्देश दिया गया। इसी क्वेश्चन को इंग्लिश में देखिए, in which one of the following cases the Supreme Court has directed the marriage of all person belong to any religion. यहाँ पे किस चीज़ की बात कर रहा है, यहाँ पे कह रहा है बिलोंग टू एनी रिलीजन, किसी भी रिलीजन से बिलोंग करते हो, अगर Hindu Marriage Act से शासित होते हैं तो be registered in their respective states which the marriage is solemnized if they are citizen of India, अगर वो भारत के नागरिक हैं। तो यहाँ पे जो इसका करेक्ट आंसर होगा साथियों ये बताया गया है सीमा बनाम अश्वनी कुमार के मामले में। और यहाँ पे भी जो आंसर होगा साथियों ये भी आपका सीमा वर्सेस अश्वनी कुमार का ही आंसर होगा। यहाँ पे आंसर क्वेश्चन, यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी दिया है और यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए दिया है। तो ये बुक का अंतर है कि कौन कहाँ पे आंसर सेट किया जा सकता है, लेकिन जो आपका करेक्ट आंसर होगा इस करेक्ट आंसर को आप देख सकते हैं। इस प्रकार से भी आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जा सकता है और इस टाइप से भी आपके एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ सका, पूछा जा सकता है। तो दोनों चीज़ों को आप क्या कर सकते हैं, साथ-साथ यहाँ पे एनालिसिस करते हुए चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि निम्न में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने प्रतिपादित किया कि यह वांछित है कि सभी विवाहों का अनिवार्य पंजीकरण हो? सभी विवाहों का पंजीकरण के बारे में हमको कहाँ बताया गया? तो साथियों पंजीकरण के बारे में हमको सेक्शन नंबर एट में हमको बता कर रखे रखा गया। किस सेक्शन एट में? तो साथियों जब हम सेक्शन नंबर एट देखते हैं किसका, हिंदू मैरिज एक्ट का, तो वहीं पे हमको सारी बातों को देखने के लिए मिलता है। विवाहों का अनिवार्य पंजीकरण हर राज्य में जहाँ की विवाह संपन्न हुआ हो। और ये बात हमको किस केस में बताया जा रहा है? तो सीमा बनाम अश्वनी कुमार के मामले में ये बात हमको बताई जा रही है और ये यूजीसी के क्वेश्चन के एग्जामिनेशन में ये पूछा भी गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे इंग्लिश में देखिए, which one of the following section of the Hindu marriage act 1955 deals with the registration of conjugal right. यहाँ पे किस किस की बात कर रहा है? तो रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स के बारे में बात कर रहा है। और साथियों रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स आपको देखने के लिए कहाँ मिलता है? तो जब हिंदू मैरिज एक्ट आप खोलेंगे तो सेक्शन नंबर नाइन में आपको रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स आपको देखने के लिए वहां पे मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों कि किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने प्रतिपादित किया कि उपधारणा है कि सहवास करने वाले पति और पत्नी हैं, जो सहवास करते हैं पति और पत्नी वो क्या हैं? तो ये मामला था बाला सुब्रमण्यम बनाम सुरुथानम, सुरुथानम का ये मामला था और इसी मामले में ये बात बताई गई थी। और यहाँ पे इस क्वेश्चन को आप इंग्लिश में अगर ऑब्जर्व करना चाहते हैं तो इंग्लिश वाले भी क्वेश्चन को देख लीजिए। कह रहा है कि section nine of the Hindu marriage act 1955 was held to be intra vires in the constitution by the Supreme Court, Supreme Court in the case of, किस कोस में, किस केस में इसको अल्ट्रा वायरस किया गया था? तो साथियों ये केस था, ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन कुमार का केस था और इसी केस में इसको क्या किया गया था, इसको इंट्रा वायरस किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, उच्चतम न्यायालय ने यह निर्देश दिया है कि सभी व्यक्ति किसी धर्म के हों, वे विवाह के, विवाह का उनके राज्य में पंजीकरण हो जहां विवाह संपादित हुआ हो, यदि वह भारत के नागरिक हैं। अगर कोई भी व्यक्ति है जो भारत का नागरिक है तो वो अपने मैरिज को क्या करेगा, according to section number eight of Hindu marriage act अपने मैरिज को क्या करेगा, वो रजिस्टर्ड कराएगा। अभी आप ऑप्शन को इसको देखते हैं, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन कर रहा है, the constitutional validity of section nine of the Hindu marriage act 1955 was tested in, किस मामले में कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटीज को क्या किया गया था, चेक किया गया था, टेस्ट किया गया था, किसके अंतर्गत, हिंदू मैरिज एक्ट के अंतर्गत। तो साथियों जो इसका करेक्ट आंसर होगा ये सीमा बनाम अश्वनी कुमार के मामले में इस चीज को बताया गया था। अब ये जो क्वेश्चन आपका है साथियों, ये क्वेश्चन नंबर 57 है, तो जो यहाँ पे 57 नंबर का जो आपका आंसर होगा साथियों यहाँ पे ए होगा। और ये किस केस के अंतर्गत बताया गया है, कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटीज के बारे में। तो साथियों कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटीज के बारे में हमको सरोज रानी वर्सेस सुदर्शन के मामले के अंतर्गत ये बात हमको बताया गया। ये देख भी सकते हैं कि किस किस एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कंटिन्यूअसली।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति जो भारत का नागरिक है और वह किसी भी धर्म का हो, वह विवाह संबंधी राज्यों में जहां यह विवाह संपन्न हुआ है उसे अनिवार्यता पंजीकरण योग्य बनाया जाए, ऐसा उच्चतम न्यायालय ने किस वाद में धारित किया है? तो सीमा बनाम अश्वनी कुमार के मामले में इस प्रकार के जजमेंट को पास किया गया। आप यहाँ पे क्वेश्चन के नेचर को देखते चलिए कि क्वेश्चन के नेचर को कैसे कैसे यहाँ पे चेंजेस किया जा रहा है, ये सारी चीज़ों को ऑब्जर्व आप करते रहिए। आप क्वेश्चन को ना देखिए कि एक ही क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है, क्वेश्चन के नेचर को देखिए कि कब किस क्वेश्चन को किस प्रकार से पूछा जा रहा है। क्वेश्चन नंबर 58 की बात करते हैं। A petition to restitution of conjugal right may be filed by the aggrieved party to the, किस तरह से एग्रीव्ड पार्टी के द्वारा किया जाएगा? तो साथियों डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में ओनली, कहां पे जाकर के किया जा सकता है? तो ये जो जिला न्यायालय होता है उसी जिला न्यायालय में क्या कर किया जा सकता है, एग्रीव्ड पार्टी के द्वारा रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स के लिए एक वाद लाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं। हिंदू विवाह अधिनियम में दाम्पत्य अधिकारों के प्रस्थापन का उपबंध किस धारा के अंतर्गत किया गया है? तो साथियों अभी आप लोगों ने देखा है रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट जो कि section number 9 of Hindu marriage act के अंतर्गत डील कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं इंग्लिश में। A decree of restitution of conjugal right in India can be executed by, किसके द्वारा ये एग्जीक्यूट किया जाएगा साथियों? तो ये एग्जीक्यूट किया जाएगा, कैसे किया जाएगा? Attach of the property of the respondent, attach किया जा सकता है उसके प्रॉपर्टी को, किसके प्रॉपर्टी को? जो रिस्पोंडेंट है तो रिस्पोंडेंट की प्रॉपर्टी को यहाँ पे अटैच किया जा सकता है, किसके लिए? डिक्री ऑफ कंजुगल राइट्स के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं कि निम्नलिखित में से किस मामले में न्यायालय ने निर्धारित किया कि हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 9 मानव प्रतिष्ठा एवं प्राइवेसी अधिकार का संवैधानिक रूप का उल्लंघन करता है? तो ये कौन करता है साथियों? तो इसका केस का नाम है टी सरिता बनाम वेंकट सुबैया का ये मामला है। वेंकट सुबह नहीं होगा, वेंकट सुबैया का ये मामला है और इसी मामले के अंतर्गत ये बात बताई गई थी। इसी क्वेश्चन को आप इंग्लिश में देखिए यहाँ पे। Next question, withdrawal from the society of other within the meaning of section 9 of the Hindu marriage act 1955 means, इसका मतलब क्या होता है साथियों? टोटल रिप्यूडिएट ऑफ कोहैबिटेशन। यहाँ पे पूर्ण रूप से क्या किया जा सकता है? कोहैबिटेशन को यहाँ पे रिप्यूडिएट किया जा सकता है, मना किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों, हिंदी वाले क्वेश्चन में कह रहा है कि भारतवर्ष में दाम्पत्य, भारतवर्ष में दाम्पत्य अधिकारों की पुनर्स्थापना की डिक्री का निष्पादन किया जा सकता है, तो किसके द्वारा किया जा सकता है साथियों? इस प्रकार का अगर निष्पादन करना हो तो किसके द्वारा किया जा सकता है? ये क्वेश्चन अभी यहाँ पे आधा है, अब इस क्वेश्चन को भी यहाँ पे आप आधा क्वेश्चन देख सकते हैं। कह रहा है कि a decree, a decree of restitution of conjugal right enable the aggravated, uh, aggrieved spouse for. अब इसके क्वेश्चन का अब आंसर आप नीचे देखेंगे।
नीचे देखने का मतलब ये है साथियों, एक मिनट, हाँ, इसका जो पीडीएफ है साथियों थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, इसका पीडीएफ इस साइड चला आया है और इसका पीडीएफ इस साइड चला आया है, तो आप यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करके इसको थोड़ा सा देख सकते हैं। देखिए 61 वाले का क्वेश्चन का जो आपका करेक्ट आंसर होगा साथियों, ये आपका सी वाला करेक्ट आंसर होगा कि उत्तरदाता की संपत्ति को कुर्क करके एवं गिरफ्तार करके दोनों के द्वारा क्या किया जा सकता है, रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट को निष्पादित किया जा सकता है। और 61 वाले क्वेश्चन का जो आपका करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा साथियों, ये 61 वाले का आपका करेक्ट आंसर सी होगा, बोथ ए एंड बी की बात कर रहा है। ए में कह रहा है maintenance under section 25 of the Hindu marriage act 1955 के अकॉर्डिंग, और बी वाले में कह रहा है कि maintenance pendent lite under section 24 of the Hindu marriage act 1955 के अंतर्गत इसको किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर 62 की बात करते हैं। 62 में कह रहा है remedy of restitution of conjugal right is available to, ये किसको अवेलेबल होता है साथियों, तो ये अवेलेबल होता है वाइफ एंड हस्बैंड बोथ को। किस चीज़ का राइट, जो रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट जो section number 9 of Hindu marriage act में डिफाइन किया गया है, ये दोनों पार्टीज को डिपेंड करता है, दोनों पार्टीज को मिलता है, हस्बैंड को भी मिलता है और वाइफ को भी मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की किस धारा के अंतर्गत न्यायिक पृथक्करण पे आधार पर दिए गए हैं? तो यहाँ पे कौन होगा, जो न्यायिक पृथक्करण के आधार पर जो डिक्री पारित किया गया, ये धारा 10 के अंतर्गत किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, the presumption of marriage by the continuous cohabitation between the parties will not, will not apply in the cases of, किस केस में अप्लाई नहीं होता है साथियों, तो ये केस जो है ऑल ऑफ the above, किसी भी केस में नहीं अप्लाई होता है। रेस्टिट्यूशन ऑफ कंजुगल राइट्स में भी, बाइगेमी में भी, if there are controversy, contrary circumstances होता है तो किसी भी सर्कमस्टांसेस में ये अप्लाई नहीं होता है। यहाँ पे हिंदी वाले क्वेश्चन को देखिए, दाम्पत्य अधिकारों की पुनर्स्थापना की डिग्री प्राप्त करने के लिए प्रार्थी को क्या सिद्ध करने की आवश्यकता यहाँ पे होती है, तो साथियों ए और बी दोनों सिद्ध करने की आवश्यकता होती है। पहला यह कि यह कि प्रत्यर्थी के साथ रहना छोड़ दिया है, और दूसरा यह कि बिना युक्त युक्त कारण के रह रहा है। तो यहाँ पे क्या किया जाएगा, इन दोनों चीज़ों को यहाँ पे सिद्ध करने की आवश्यकता होती है इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं, a Hindu father has the power to make with responsible limit gift ancestral movable properties की बात कर रहा है। तो 64 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा साथियों ये ए वाला होगा, without consent of his son के बिना वो दे सकता है, बिना, बिना अपनी बेटों के आज्ञा लिए बिना भी। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए हिंदी में, वैवाहिक पक्षकारों के बीच में बीच एक न्यायिक पृथक्करण की आज्ञप्ति जो एक सक्षम अदालत द्वारा पारित किया गया हो, इसका जो करेक्ट आंसर होगा साथियों डी होगा। पति पत्नी के संबंधों को प्रभावी नहीं करती है किंतु वैवाहिक संबंधों को आज्ञप्ति के प्रभावी समय पर विलंबन कर देती है। तो दोनों आप लोगों ने क्वेश्चन को यहाँ पे ऑब्जर्व कर लिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 65 में doctrine of factum valet enables, enables to cure the violation of, ये किस केस में बताया गया है कि क्या होता है ये वायलेशन ऑफ? तो साथियों ये जो बताया गया है अ डायरेक्टरी प्रोविजंस और अ मियर मैटर फॉर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 65 वाले हिंदी में कर रहा है कि हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 9 की संवैधानिकता पर सर्वप्रथम किस वाद के तहत विचार किया गया था? तो साथियों आप सभी को पता है टी सरिता बनाम टी वेंकट सुबैया का मामला है और इसी मामले के अंतर्गत इसके बारे में विचार किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, under which section of the Hindu marriage act 1955 judicial separation has been provide. किसकी बात कर रहा है? जुडिशियल सेपरेशन, और जुडिशियल सेपरेशन आपको सेक्शन नंबर 10 के अकॉर्डिंग ही देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं साथियों, कह रहा है a decree of judicial separation is, जो डिक्री होता है किस चीज़ की? जुडिशियल सेपरेशन का। ये क्या होता है? ये जजमेंट इन रैम होता है, जजमेंट इन रेम होता है, ये सभी पूरे समाज के लिए होता है, जजमेंट इन पर्सोनम नहीं होता, ये जजमेंट इन रेम होता है। यहाँ पे हिंदी में देखिए, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 9 की संवैधानिकता निम्न में से किस वाद में परीक्षण से की गई है? तो किस वाद में परीक्षण से की गई है साथियों? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा यो ए होगा, सरोज रानी बनाम सुदर्शन कुमार के मामले के अंतर्गत ये किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर 68 में। तो क्वेश्चन नंबर 68 में कह रहा है a decree of judicial separation passed by a competent court between the parties to the marriage के बारे में बात कर रहा है। और 68 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा साथियों ये डी वाला होगा, does not affect the material relationship but the sapindas and the conjugal relation still the period of decrees के बारे में ये बात कर रहा है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन कर रहा है 67 नंबर, 67 नंबर क्वेश्चन कर रहा है यहाँ पे कि नीचे दिए गए कूट की सहायता से उत्तर दीजिए और न्यायिक पृथक्करण के डिक्री के बारे में यहाँ पे बताने का प्रयास किया गया। तो साथियों जो इसका करेक्ट आंसर होगा ये ए वाला इसका करेक्ट आंसर होगा। 1 3 और 4 सही है किंतु 2 गलत है। 1 3 4 सही है लेकिन 2 वाला जो है गलत है। एक में कह रहा है विवाह विच्छेद का विघटन नहीं करता है अपितु केवल डिक्री के अस्तित्व के दौरान वैवाहिक अधिकारों और उत्तराधिकारों को निलंबन करता है, पहली बात। सेकंड, पुनः सहवास पुनः आरंभ नहीं करने की विनिर्दिष्ट अवधि के पश्चात दोनों पक्षों के लिए तलाक का आधार बन जाता है। थर्ड कह रहा है दोनों ही पक्षों को पुनर्विवाह की अनुमति नहीं देता है। तो इन सभी चीज़ों को आप लोगों ने यहाँ पे ऑब्जर्व कर लिया। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 69 की बात करते हैं। After the passing of a decree for judicial separation cohabitation is, यहाँ पे कोहैबिटेशन क्या होगा? तो साथियों कोहैबिटेशन is not obligatory यहाँ पे रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 70 नंबर की बात करते हैं। तो under section 10 of the Hindu marriage act 1955 the ground of the judicial separation, यहाँ पे ग्राउंड जो होता है जुडिशियल सेपरेशन के क्या होता है? The same as the ground of divorce. जो जुडिशियल सेपरेशन का ग्राउंड होता है वही सेम ग्राउंड यहाँ पे एज अ डाइवोर्स का भी होता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फर्स्ट की बात करते हैं। A pre marriage and post marriage agreement to live separately, इसको हम क्या कहते हैं साथियों? तो इसको हम लोग वाइड के नाम से जानते हैं और इसको वाइड कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 68 की बात करते हैं हिंदी में। हिंदी हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अंतर्गत न्यायिक पृथक्करण के लिए वाद प्रस्तुत करने के लिए अभि अभित्यजन की न्यूनतम अवधि कितनी है साथियों? तो यहाँ पे जो न्यूनतम अवधि की बात की जाती है ये दो साल की न्यूनतम अवधि के बारे में यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, क्वेश्चन नंबर 72, इसका जो क्रॉस मल्टीप्लिकेशन आप यहाँ पे करिएगा, इसका जो है यहाँ पे चला आया है। कह रहा है guilty theory of divorce implies, जो गिल्टी है थ्योरी का डाइवोर्स इंप्लाइज का, ये किस पे डिपेंड करता है? तो साथियों 72 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा ए होगा, one guilty party and other other parties to be innocents के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों, नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है क्वेश्चन नंबर 62 में हिंदी में कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की किस धारा के अंतर्गत न्याय की पृथक्करण के आधार दिए गए हैं? तो कहां पर दिए गए हैं साथियों? तो धारा 10 के अंतर्गत न्यायिक पृथक्करण के आधार के बारे में हमको देखने के लिए मिलता है। क्वेश्चन नंबर 73 की बात करते हैं, the concept of free divorce is is implicit in, जो फ्री डाइवोर्स के बारे में बताया गया है, कहां पे बताया गया? तो साथियों ये कंसेंट थ्योरी के अंतर्गत ये बात हमको देखने के लिए मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 63 में हिंदी वाले में दाम्पत्य अधिकारों की पुनर्स्थापना की डिग्री प्राप्त करने के लिए प्रार्थी को क्या सिद्ध करने की आवश्यकता होती है? तो साथियों ये दोनों चीजें सिद्ध करने की आवश्यकता होती है, यह कि प्रार्थी ने साथ रहना छोड़ दिया है, यह कि बिना युक्ति युक्ति कारण के प्रार्थी उसके साथ युक्त युक्ति कारण के बारे में बताया गया। क्वेश्चन नंबर 74 की बात करते हैं इंग्लिश में, a Hindu dies inter intestate leaving behind two sons, one daughter and one widow, his property shall be devolve upon, किसके अंतर्गत इसकी संपत्ति जाएगी? तो पहले सन में जाएगी, फिर डॉटर में जाएगी, then उसके विडो के अंतर्गत वो समाहित होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 64 में, वैवाहिक पक्षकारों के बीच एक न्यायिक पृथक्करण की अनुज्ञप्ति मीन्स की आज्ञप्ति जो एक सक्षम अदालत द्वारा पारित किया गया है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा साथियों ये डी वाला होगा। पति पत्नी के संबंध को प्रभावित नहीं करती है किंतु वैवाहिक संबंध को आज्ञप्ति के प्रारंभ समय पर विलंबन कर देती है, ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन नंबर 75 में adultery by a husband is, जो अडल्ट्री किया जाता है हस्बैंड के द्वारा, ये क्या होगा साथियों? तो ये ground of divorce and judicial separation both दोनों के बारे में यहाँ पे बात कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 76 में, अडल्ट्री मीन्स अडल्ट्री का मतलब क्या होता है साथियों? तो sexual connection of a husband और wife with somebody other than lawful spouse के द्वारा किया जाता है, लॉफुल स्पाउस ना हो उसके द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 65 में करा, हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 9 की संवैधानिकता पर सर्वप्रथम किस वाद के तहत विचार किया गया था? तो साथियों टी सरिता बनाम टी वेंकट सुब्बैया के अंतर मामले के अंतर्गत इसका विचार किया गया था। 77 नंबर वाले क्वेश्चन को देखिए, यहाँ पे हिंदी इंग्लिश वाले में कह रहा है कि under Hindu Succession Act 1956 which one of the following is not is not a class, तो इस क्लास के अंतर्गत फादर को शामिल नहीं किया गया। यहाँ पे फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए क्वेश्चन नंबर 66 में हिंदी में कि हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 9 संवैधानिकता निम्न में से किस वाद के परीक्षण से की गई थी? तो साथियों आप सभी को पता है कि सरोज रानी बनाम सुदर्शन कुमार का मामला आया था और इसी मामले के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए कूट को समझाइए और उत्तर दे, उत्तर, उत्तर दीजिए न्यायिक पृथक्करण की डिग्री के बारे में। तो साथियों जब आप यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे इसका जो करेक्ट आंसर मार्क किया जाएगा वो ए वाला आंसर मार्क किया जाएगा। ए वाले के अकॉर्डिंग इसका जो आंसर होगा साथियों वन थ्री एंड फोर इसका सही होगा। तो वन थ्री एंड फोर साथियों ये वही सेम क्वेश्चन है जो आप लोगों ने पीछे देखा था, वही सेम क्वेश्चन का पीडीएफ यहाँ पे आ गया है। इंग्लिश वाले क्वेश्चन को देखिए, क्वेश्चन नंबर 78 में a Hindu couple having the decree of judicial separation want to live together, इसका जो करेक्ट आंसर होगा साथियों डी होगा। They can live together only after the permission of the court. Permission दे देता है किसके द्वारा, कोर्ट अगर परमिशन दे देता है तो वो लिव टुगेदर रह सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 79 की बात करते हैं, which one of the following is not the ground of judicial separation under section 10 of the Hindu marriage act. 79 का जो आपका करेक्ट आंसर होगा साथियों ये डी होगा, missing of less than 7 years की बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 80 की बात कर रहे हैं, under which section of the Hindu marriage act 1955 Hindu, Hindu marriage में भी डिक्लेयर्ड एज वाइड, किसके द्वारा हिंदू मैरिज को वाइड किया जा सकता है, तो सेक्शन 11 के अंतर्गत हिंदू मैरिज को वाइड किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं साथियों, मैरिज विथ इन उनचास is regarded as, जो इन उनचास के साथ मैरिज किया जाता है इसको क्या माना जाता है, इस मैरिज को वाइड माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, a marriage his wife mother's sisters daughter daughter whether the whether the marriage is valid marriage under the Hindu marriage act, तो इसको क्या माना जाएगा साथियों, तो इसको यस कहा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करते हैं हिंदी में, क्वेश्चन नंबर 69 में कह रहा है साथियों यहाँ पे कि हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत न्यायिक पृथक्करण का विवाह के संबंध पर क्या प्रभाव पड़ता है, तो साथियों वैवाहिक संबंध स्थगित रहता है यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन 70 नंबर के क्वेश्चन की बात करते हैं, न्यायिक पृथक्करण की डिक्री अर्जीदार के पक्ष में पारित करने के उपरांत वही न्यायालय न्यायसंगत और युक्त युक्त आधार पर उसे विखंडित कर सकता है, तो कौन सा यहाँ पे मामला है, तो दोनों पक्षकारों में से किसी के भी आवेदन पर इसको क्या किया जा सकता है, विखंडित किया जा सकता है। 71 नंबर का क्वेश्चन देखिए, हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 10 के अधीन निम्नलिखित में से कौन सा आधार न्यायिक पृथक्करण के लिए नहीं है, तो साथियों 7 वर्ष से कम लापता होने का ये आधार आपका न्यायिक पृथक्करण का नहीं है। फिर यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत निम्नलिखित में से किस धारा में शून्य विवाह का प्रावधान किया गया है, तो किस धारा में किया गया है साथियों, तो धारा 11 के अंतर्गत शून्य विवाह के प्रावधान के बारे में देखने के लिए मिलता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं साथियों, क्वेश्चन नंबर 84 में, 84 नंबर वाले क्वेश्चन में कह रहा है if parties to the Hindu marriage are sapinda to each other the marriage is, जो मैरिज यहाँ पे क्या होगा अकॉर्डिंग टू 84 नंबर, यहाँ पे मैरिज आपका वाइड हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 85 नंबर की बात करते हैं, तो कह रहा है a marriage, a marriage may be declared null and void under section 11 of the Hindu marriage act. तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे साथियों आपका the parties, the parties are within the degree of the prohibited relationships के बारे में बात कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 86 और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, the guardian who does not possess the right to transfer the property of a minor, इसको क्या कहा जाता है साथियों, तो इसको कहा जाता है डिफैक्टो गार्जियन के द्वारा इसको किया जा सकता है। तो साथियों इस सेशन में इतना ही MCQ था जो कि मैंने हिंदू मैरिज एक्ट से लेकर के आया था। और दोनों खास बात यह थी कि साथियों मैंने दोनों लैंग्वेजेस में लेकर के आया था, हिंदी में भी लेकर के आया था और इंग्लिश में भी लेकर के आया था। जो भी लैंग्वेज आप प्रीफर कर सकते थे उस लैंग्वेज में आप क्या कर सकते हैं, इस दोनों को आप वॉच कर सकते हैं। साथियों नेक्स्ट सेशन में बहुत ही जल्दी आपसे नेक्स्ट वीडियो के साथ मिल रहा है जो कि बिहार PCS-J से रिलेटेड होगा। साथियों इस वीडियो के लिए वॉच करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.